Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं class 9 Hindi की वर्कशीट नंबर 80 यानी कार्यपत्रक संख्या 80 को। आज की इस वर्कशीट में थोड़ा सा डिस्टर्बेंसेस आपको हो सकती है क्योंकि मेरे एरिया में किसान आंदोलन के कारण इंटरनेट सेवाएं हैं वो बाधित है, यानी इंटरनेट नहीं चल रहा है, जिसके कारण मुझे किसी कैफे में बैठ करके ये वीडियो तैयार करनी पड़ रही है और वहाँ पर कुछ शोर आ सकता है। आज की इस वर्कशीट में हम एक कहानी पढ़ेंगे, मार्मिक कहानी है माटी वाली। माटी वाली एक औरत की कहानी है जो टिहरी शहर में मिट्टी की, लाल मिट्टी की सप्लाई करती है। क्योंकि पर्वतीय इलाका है तो वहाँ पर लाल मिट्टी नहीं मिलती है तो वो घर घर जा करके उस मिट्टी की सप्लाई करती है। लेकिन टिहरी बांध के कारण वहाँ से लोगों को विस्थापित होना पड़ता है और उन विस्थापितों में मिट्टी वाली भी है। तो उसका उसके जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है ये इस कहानी में हम पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 80 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 80 रहेगा। हमारा विषय हिंदी है। आज की दिनांक रहेगी 1 फरवरी 2021 और इसमें हम पढ़ने वाले हैं माटी वाली कहानी। विद्यासागर नौटियाल जो लेखक है इस कहानी के, ने माटी वाली कहानी के माध्यम से विस्थापन, विस्थापन क्या होता है? एक स्थान को छोड़ करके दूसरे स्थान पर बसना। आमतौर पर विस्थापन जब होता है, विस्थापन शब्द जब हम प्रयोग में करते हैं तो उसके पीछे मजबूरी जुड़ी होती है। विस्थापन और प्रवास दो अलग अलग चीजें। प्रवास है उसमें मजबूरी भी हो सकती है या इच्छा अनुसार भी हो सकता है, लेकिन विस्थापन का मतलब होता है किसी मजबूरी के कारण कुछ लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पर जाना पड़ता है। तो इसमें विस्थापन का दर्द है, कैसे लोग जब जाते हैं, सिर्फ लोग नहीं बदलते, लोगों के रहने की जगह नहीं बदलती, उनकी दुनिया बदल जाती है, उनका सब कुछ सूना सूना हो जाता है, उनके अपने अपनापन सब कुछ खत्म हो जाता है। तो उस दर्द को इस कहानी में बताया गया। विकास के लिए सरकार सड़क, पुल, बांध, कारखाने आदि बनाती है या शहर का विकास किया जाता है तो उसके लिए भी जमीनें हैं वो ली जाती है। और इसके लिए जो जमीन है या जल, जैसे नदी है या जंगल का प्रयोग किया जाता है, यानी कि किसी भी कार्य के लिए जब सरकार विकास कार्य करती है। और उस जमीन पर जब रहने वाले बहुत से लोग हैं उनको अपनी पहचान, जन्मभूमि, रोजी रोटी छोड़कर दूसरी जगह पर पलायन करना पड़ता है। अब जब वो पलायन करते हैं तो उन्हें कई सारी समस्याएं आती है, जैसे अपने लोग हैं वो बिखर जाते हैं, अपनापन खत्म हो जाता है, उनकी जन्मभूमि छूट जाती है, रोजी रोटी जहां चल रही होती है उसकी कोई गारंटी वारंटी नहीं होती कि दूसरी जगह जाकर के वो अपनी रोजी रोटी को वैसे ही चला पाते हैं। तो बहुत सारी समस्याएं आती है, वो सारी समस्याएं इस कहानी में दिखाई गई है। इस कहानी में दिखाया गया है कि टिहरी के एक गांव की एक गरीब बुढ़िया माटी को बेचकर किसी तरह अपने परिवार का पालन पोषण कर रही है।
किंतु बिजली, पानी और सिंचाई के लिए बांध बनने के कारण उस जगह को गांव के लोगों के साथ छोड़ना पड़ता है। गरीब और श्रमिक वर्ग किस तरह इस समस्या से जूझ रहा है, इसका चित्रण लेखक ने बहुत ही संवेदनशीलता के साथ, मार्मिकता के साथ किया है। तो चलिए इस कहानी के एक छोटे से अंश को पढ़ते हैं और थोड़ा सा महसूस करने की कोशिश करते हैं कि विस्थापन क्या होता है और उसका दर्द क्या होता है, समस्याएं क्या होती हैं। शहर के सेमल का तप्पड़ मोहल्ले की ओर बने आखिरी घर की खोली में पहुंचकर उसने दोनों हाथों की मदद से अपने सिर पर धरा बोझा नीचे उतारा। किस शहर की बात हो रही है? टिहरी शहर की बात हो रही है। तो वहां पर आखिरी मोहल्ले, जो सेमल का तप्पड़ मोहल्ला है, उसके आखिरी घर की खोली में पहुंचती है और दोनों हाथों से अपने सर पर धरा बोझा नीचे उतारा। बोझे में क्या था? मिट्टी से भरा एक कंटर या कनस्तर कह सकते हैं, कंटेनर कह सकते हैं उसको, कनस्तर कह सकते हैं, उसको उतारा। माटी वाली की बात हो रही है, ये बुढ़िया माटी वाली है। टिहरी शहर में शायद ही ऐसा कोई घर होगा जिसे जो वो न जानती हो, जब उसे न जानते हो। घर के कुल निवासी बरसों से वहां रहते आ रहे हैं और किराएदार उनके बच्चे तक सब उसको अच्छे से पहचानते हैं। क्योंकि एक परंपरा रही है हमारे पूरे, अगर हम भारत की बात करें, कि जब भी कोई त्यौहार आता है तो घर की साफ सफाई की जाती है। और पहले कच्चे घर होते थे या पक्के घर होते तो भी एक आंगन कच्चा छोड़ा जाता था और उसको मिट्टी से, लाल मिट्टी से उसकी लिपाई पुताई की जाती थी। वो शुभ माना जाता था, शुभ संकेत होता था। तो ऐसी परंपरा रही थी टिहरी शहर की। तो वहां पर वो टिहरी शहर में उस लिपाई पुताई के लिए मिट्टी की सप्लाई, आपूर्ति ये माटी वाले किया करती थी। घर घर में लाल मिट्टी देते रहने के समय उस काम को करने वाली वो अकेली महिला थी उस वक्त। उसका कोई प्रतिद्वंदी कंपटीटर नहीं था, कोई भी एमएनसी मल्टीनेशनल कंपनी नहीं आई थी, वो अकेली ही थी जो ये काम करती थी। उसके बगैर तो लगता है टिहरी शहर के कई घरों में चूल्हों का जलना तक मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि चूल्हे भी उस वक्त जो बनाए जाते थे वो मिट्टी के बने होते थे और मिट्टी के चूल्हों की जो रोटियां होती थी उसकी शायद स्वाद है वो अलग ही होता था। तो जो गांव में रहते वो आज भी उसी परंपरा से जुड़े हुए हैं। वह न रहे तो लोगों के सामने रसोई और भोजन लेने के बाद अपने चूल्हे चौके की लिपाई करने की समस्या भी पैदा हो जाएगी। भोजन जुटाने और खाने की तरह रोज की एक समस्या ये भी थी वहाँ पर टिहरी के लोगों के लिए, क्योंकि टिहरी जो पर्वतीय इलाका है वहाँ पर आसानी से लाल मिट्टी नहीं मिलती है। घर में साफ लाल मिट्टी तो हर हालत में मौजूद रहनी चाहिए। चूल्हे चौकों को लीपने के अलावा साल दो साल में मकान के कमरों और दीवारों की गोबरी लिपाई करने के लिए भी लाल मिट्टी की जरूरत पड़ती है। आपने जो दिल्ली में रह रहे हैं शायद उन्होंने नहीं देखा, जो गांव से आते हैं तो उन्होंने जरूर देखा होगा कि कच्चे मकान होते हैं। कच्चे मकान अब भी हैं जहाँ पर पशुओं के लिए होते हैं, तो उसकी लिपाई पुताई की जाती है, इसी लाल मिट्टी की सहायता से की जाती है।
तो इसी प्रकार की जरूरत वहां पड़ती थी। शहर के अंदर कोई माटा खाना तो है नहीं। भागीरथी और भिलंगाना दो नदियों के तटों पर बसे हुए शहर की मिट्टी इस कदर रेतीली है कि उससे लिपाई का काम हो नहीं सकता, यानी रेतीली मिट्टी से नहीं हो सकता, जो लाल चिकनी मिट्टी होती है उसी से लिपाई का काम होता है। तो आने वाले नए नए किराएदार भी एक बार अपने घर के आंगन में जब उसे देख लेते थे तो अपने आप उसके ग्राहक बन जाते थे। कारण ये था कि एक तो उसका मिलनसार स्वभाव था और दूसरा कारण ये था कि एकमात्र वही जो थी जो मिट्टी उनके घरों में पहुंचा सकते थे। घर घर जाकर माटी बेचने वाली नाटे कद की एक हरिजन बुढ़िया थी माटी वाली, जिसकी कहानी है जिसको हम अगली वर्कशीट में कंप्लीट यानी पूरा समझने की कोशिश करेंगे। तो ये थी हमारी कहानी। अब हम प्रश्नोत्तर की बात कर लेते हैं। आज की इस वर्कशीट में 7 आसान प्रश्न दिए गए। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि इस पाठ के लेखक कौन है, तो इसमें हमें ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें ख हमारा उत्तर रहेगा, विद्यासागर नौटियाल है वो इस पाठ के लेखक हैं। दूसरा प्रश्न है, माटी वाली कहाँ रहती है? माटी वाली टिहरी उत्तराखंड के एक गांव में रहती है। टिहरी के पास एक गांव है, छोटा सा गांव है, और टिहरी उत्तराखंड में वहां रहती है ये। माटी वाली क्या काम करती है यह हमें बताना तीसरे प्रश्न में। माटी वाली टिहरी शहर में घर घर में लाल मिट्टी पहुंचाती है। उसके बाद चौथा प्रश्न दिया गया। चौथा प्रश्न है कि आपके विचार से मिट्टी का क्या क्या उपयोग हो सकता है। तो बहुत सारे उपयोग हो सकते हैं, लेकिन हम कुछ उपयोग यहाँ पर लिखेंगे। पहला, मिट्टी कृषि का आधार होती है, जितनी अधिक मिट्टी उपजाऊ उतनी अधिक कृषि होगी। दूसरा, मिट्टी से कच्चे मकान बनाए जाते हैं, मिट्टी से ईंटें बनाई जाती है, मिट्टी से घड़े इत्यादि बर्तन भी तैयार किए जाते हैं। उसके बाद जो हमारा पांचवा प्रश्न रहेगा, माटी वाली की तरह जंगल और मिट्टी पर जीविका वाले लोगों के बारे में लिखिए। काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो जंगल से अपनी जीविका चलाते हैं, कुछ लोग हैं मिट्टी पर निर्भर है। तो बहुत सारे लोग हैं जो अपने जीवन यापन के लिए जंगल तथा मिट्टी पर निर्भर रहते हैं। आदिवासी लोग अपनी सभी ज़रूरतें जंगल से पूरी करते हैं। जैसे जैसे जंगल कम हो रहे हैं उनका जीवन यापन कठिन होता जा रहा है। इसी तरह किसान कृषि, जो किसान की कृषि है वो मिट्टी से ही जुड़ी हुई है। जितनी अधिक उपजाऊ मिट्टी उतनी अधिक फसल तथा उत्पादन होता है। तो ये दो वर्ग विशेष तौर पर आदिवासी लोग तथा किसान, वो मिट्टी से ही जुड़े हुए हैं और उनकी आजीविका है वो मिट्टी पर ही निर्भर करती है। उसके बाद छठा जो प्रश्न दिया गया, जहां आप जीवन भर रहते आए हैं, कल्पना कीजिए जहां आप जीवन भर रहते आए, यदि किसी कारण उस जगह को छोड़ना पड़े तो आपको कैसा महसूस होगा। आप अपने आधार पर भी लिख सकते हैं। सोचिए आपको कल वो जगह छोड़कर जानी है तो कैसा महसूस होगा। जब भी कभी हम अपने घर से निकलते हैं, किसी दूसरी जगह पे जाते हैं, रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं, तो रात को नींद नहीं आती है।
जब हम किसी दूसरे विद्यालय में प्रवेश लेते हैं तब कुछ दिनों के लिए हमारा मन नहीं लगता है। अगर किसी कारण हमें उस जगह को छोड़ना पड़े हमेशा के लिए, जहां हम जीवन भर रहते आए हैं, जहां हमारी सभी यादें जुड़ी हुई है, जहां सभी अपने हैं, जहां सब अपनापन है, तो शायद जीवन खाली खाली सा लगेगा, दुनिया उजड़ी हुई सी महसूस होगी। उसके बाद सातवां प्रश्न रहेगा। सातवां प्रश्न है कि किराएदार भी एक बार घर के आंगन में उसे देख लेते हैं तो अपने आप माटी वाली के ग्राहक बन जाते हैं। आपके विचार में ऐसा क्यों था? तो इसके दो कारण थे। पहला, माटी वाले का स्वभाव काफी मिलनसार था। दूसरा, उस समय परंपरा थी कि किसी भी त्योहार पर घर की लिपाई लाल मिट्टी से की जाती थी ताकि घर शुद्ध हो सके। और टिहरी शहर में एकमात्र माटी वाले ही थी, ही यहाँ पर होगा, माटी वाले ही थी जो घर घर मिट्टी पहुंचाती थी, तो इसलिए उसके ग्राहक बन जाते थे अपने आप नए किराएदार भी। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट विद डिस्टर्बेंसेस। लेकिन उम्मीद करता हूँ आप ऐसे ही कोऑपरेट करते रहोगे। अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.